भाग्य का लिखा कोई नहीं मिटा सकता दोस्तों, हम सब यही सोचते हैं, पर आज आप जान जाएंगे कि क्या सच में ऐसा हो सकता है या नहीं, आज की कहानी बहुत खास है, इसलिए अंत तक हमारे साथ बने रहें, तो चलिए कहानी शुरू करते हैं. भारत के एक सुदूर गाव में बसे हुए एक छोटे से परिवार में एक युवक था, जिसका नाम अरुन था. अरुन के परिवार में माता पिता और एक छोटी बहन थी. परिवार बेहद गरीबी में जी रहा था, परंतु उनके सपनों की उंचाई अनंत थी. अरुन का सपना था कि वह एक दिन बड़ा आदमी बने और अपने परिवार की सभी समस्याओं को हल कर सके. गाव की स्थिती बेहद दया नहीं थी. वहा ना तो अच्छे स्कूल थे और ना ही रोजगार के परियाप्द अवसर. अरुन को अक्सर यह सुनने को मिलता था कि भ सुबह सुबह ही उसे खेतों में काम करने के लिए जाना पड़ता था. उसके बाद वह अपने स्कूल की ओर निकल पड़ता था, जो गाव से करीब 3 किलो मीटर दूर था. स्कूल जाने का रास्ता कच्चा था और बरसात के दिनों में यह रास्ता और भी मुश्किल हो जाता था, पर अरुन का द्रढ संकल्प और उसकी शिक्षा के प्रतिसमर्पन उसे इन सभी कठिनाईयों से पार पाने की शक्ती देता था. अरुन ने प्राथमिक शिक्षा गाव के छोटे से स्कूल से प्राप्त की, वहां की सुविधाएं बेहद सीमित थी, लेकिन अरुन का द करने के लिए हमेशा तैयार रहते थे. गाव के बुजर्ग संत, जिनका नाम स्वामी विवेका नंद था, अरुन की मेहनत और लगन को देखकर अक्सर उसे प्रेरित करते थे. एक दिन अरुन ने उनसे पूछा, स्वामी जी, क्या सच में भाग्य का लिखा कोई नहीं मिट जा सकता? स्वामी जी ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया. बेटा, भाग्य का लिखा तो नहीं मिटाया जा सकता, लेकिन अपने प्रयासों से उसे सुधार सकते हैं. मेहनत और समर्पन से किसी भी चुनौती को पार किया जा सकता है. स्वामी विवेका नंद की बातों ने अरुन के दिल में गहरा प्रभाव डाला. उसने ठान लिया कि वह अपने जीवन में कुछ बढ़ा करेगा. लेकिन इसके लिए उसे गाव से बाहर निकलना था, जहां ज्यादा अवसर और बहतर शिक्षा मिल सके. अरुन का सपना था कि वह शहर जाकर उच्च शिक्षा प् भी खराब हो गई थी. फिर भी अरुन ने हार नहीं मानी. उसने गाव में छोटे मोटे काम करना शुरू किया. दिन में खेतों में काम करता और रात को पढ़ाई करता. उसने अपनी छोटी बेहन को भी पढ़ाने की जिम्मेदारी ली. अरुन की माने भी उसके सपनों को प अदद करने का निर्णा लिया. उन्होंने अरुन की मान से कहा, आपका बेटा बहुत होश्यार और महनती है. मैं चाहता हूं कि वह आगे की पढ़ाई के लिए शेहर जाए और कुछ बढ़ा करे. मैं उसकी शिक्षा का खर्च उठाउंगा. अरुन की माने रमेश जी का धन और अरुन को शहर भेजने का निर्णाय लिया। अरुन ने गाव के लोगों से विदा ली और अपने सपनों को पूरा करने के लिए शहर की और प्रस्थान किया। शहर में आकर अरुन को लगा कि जैसे वह एक नई दुनिया में प्रवेश कर चुका है। यहां की तेज रफ़तार जिंदगी और बड़े बड़े इमारतों ने उसे पहली बार में ही दंग कर दिया। उसे एक छोटे से किराए के कमरे में रहना पड़ा जहां उसे अपने सारे काम खुद ही करने होते थे। शेहर में आने के बाद अरुन ने एक स्थानिय कॉलेज में दाखिला लिया। वहां की शिक्षा प्रणाली और शिक्षकों का तरीका गाव के स्कूल से बिलकुल अलग था। पहले कुछ महीने उसके लिए बेहद कठिन थे। लेकिन उसने अपनी मेहनत और लगन से इन चुनोतियों का सामना किया। कॉलेज के पहले सेमेस्टर के दौरान अरुन ने देखा कि शेहर के बच्चों के पास पढ़ाई के साथ साथ अन्य कई सुविधाएं भी थी। संसाधनों की कमी को पूरा करेगा जो उसे नहीं मिल पाए थे। वह दिन रात पढ़ाई करता, नोट्स बनाता और अपने सहपाठियों से चर्चा करता। उसने खुद को हर संभव तरीके से बेहतर बनाने का निर्णा लिया। उसके कॉलेज में एक पुस्तकालय था, जहां वह अपने खाली समय में जाकर अध्ययन करता। वहां की किताबें और संसाधन उसके लिए ग्यान का एक नया संसार थे। उसने पुस्तकालय में बिताए गए समय का पूरा फाइदा उठाया और अपने ग्यान को और गहरा किय कॉलेज के दौरान अरुण ने कई ऐसे लोगों से मुलाकात की जिन्होंने उसे प्रेरिद किया एक दिन कॉलेज के वारशिक समारोह में एक प्रसिद्ध उद्योगपती श्री राकेश महता मुख्य अतिथी के रूप में आये उन्होंने अपने जीवन के संघर्षों और सफलता की कहानी साज़ा की राकेश जी ने बताया कि कैसे उन्होंने अपनी महनत और समर्पन से एक छोटे से गाव से निकल कर एक बड़ा उद्योगपती बनने का सफर तय किया उनकी कहानी ने अरुण को बेहद प्रेरित किया समारोह के बाद अरुण ने राकेश जी से मुलाकात की और उनसे मार्ग दर्शन मांगा राकेश जी ने अरुण की महनत और लगन देखकर उसे अपने कार्यालय में इंटर्नशिप का अवसर प्रदान किया अरुण ने इस अवसर को दोनों हाथों से पकड़ा और इंटर्नशिप के दौरान अपना सर्वश्रेष्ट प्रदर्शन किया एक दिन गाव के पास एक नई कमपनी ने एक फैक्टरी खोलने की गोशना की कमपनी ने नौकरी के लिए स्थानिये लोगों को प्रशिक्षन देने का प्रस्ताव दिया यह अरुण के लिए एक बड़ा अवसर था उसने बिना देर किये इस मौके को पकड़ा और फैक्टरी में काम सीखने लगा उसकी मेहनत और लगन देखकर कमपनी के मालिक ने उसे मुख्य इंजीनियर की ट्रेनिंग के लिए चुना ट्रेनिंग के दौरान अरुण ने अपनी क्षमताओं को और निखारा उसने नई तकनीकों को सीखा और अपने ग्यान को बढ़ाया ट्रेनिंग के दौरान उसने यह महसूस किया कि जीवन में कितनी भी मुश्किलें आएं अगर हम अपने सपनों के प्रती समर्पित रहें और लगातार प्रयास करते रहें तो सफलता अवश्य मिलती है ट्रेनिंग के दौरान उसने यह महसूस किया कि जीवन में कितनी भी मुश्किलें आएं अगर हम अपने सपनों के प्रती समर्पित रहें और लगातार प्रयास करते रहें तो सफलता अवश्य मिलती है ट्रेनिंग पूरी होने के बाद अरुन ने गाव लौट कर अपनी जिम्मेदारियां निभानी शुरू की उसने फैक्टरी में एक प्रमुख कर्मचारी के रूप में काम करना शुरू किया और अपने परिवार की आर्थिक स्थिती को सुधारने में महत्वपूर्ण योगदान दिया अरुन की मेहनत और समर्पण ने उसे कंपनी के मालिक का विश्वास पात्र बना दिया कुछ वर्षों बाद उसे प्रमोशन मिला और वह कंपनी का मैनेजर बन गया उसकी मेहनत और लगन की कहानिया गाउ में प्रेरणा का स्रोत बन गई अरुन ने अपनी सफलता का उपयोग न केवल अपने परिवार की स्थिती सुधारने के लिए किया बलकि गाउव के अन्य लोगों की भी मदद की उसने अपनी बचत से गाउव में एक स्कूल और अस्पताल भी बनवाया जिससे गाव के अन्य लोगों को भी लाभ मिला। वह नियमित रूप से गाव के युवाओं को प्रेरित करता और उन्हें बताता कि मेहनत और समर्पन से किसी भी चुनौती को पार किया जा सकता है। उसने यह साबित कर दिया कि भाग्य का लिखा तो नहीं मिटाया जा सकता, लेकिन अपने प्रयासों से जीवन को नया मोڑ दिया जा सकता है। अरुन की कहानी ने पूरे क्षेत्र में एक प्रेरणा बन गई। उसने यह दिखा दिया कि जीवन में कितनी भी मुश्किलें आएं अगर हम अपने सपनों के प्रति समर्पित रहें और लगातार प्रयास करते रहें तो सफलता अवश्य मिलती है। कहानी का मुख्य संदेश यह है कि हम अपने भाग्य को नहीं बदल सकते लेकिन अपने प्रयासों और मेहनत से हम अपनी परिस्थितियों को सुधार सकते हैं। चाहे कितनी भी मुश्किलें आएं अगर हम अपने सपनों के प्रति समर्पित रहें और लगातार प्रयास करते रहें तो सफलता अवश्य मिलती है। यह कहानी न केवल प्रेरणा दायक है बलकि यह यह भी सिखाती है कि महनत, समर्पन और द्रड संकल्प के साथ हम किसी भी चुनौती को पार कर सकते हैं। तो दोस्तों, उमीद है कि आपको इस कहानी से जरूर कुछ सीखने को मिला होगा। अगर हा तो इसे लाइक करें और कॉमेंट में बताएं कि आप अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए और सीखते रहिए। धन्यवाद।